एक लेडीज़ है मतलब कि उसको मतलब बवासीर हुआ है।
बवासीर, अच्छा अच्छा। देखो बवासीर का अगर इलाज है तो जिस लेडीज़ को बवासीर की बीमारी है तो दिन में अपने आराम से फिर बात करके हमारी लेडी डॉक्टर से आप बात करें और अच्छा है।
हाँ
तो बवासीर में एक तो मसाले ज़्यादा ना खाएं, पेट पर गर्म और ठंडी पट्टी बांधें, मुल्तानी मिट्टी जो होती है उसको भिगो कर रख दें, उसका पेट पर लेप लगाएं, इससे बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा।
हाँ।
और दिन में छाछ पिएं हींग और जीरा डालकर, उससे क्या होगा, पेट की सफाई होगी। जैसे जैसे पेट की सफाई होगी बवासीर में बहुत अच्छा आराम पड़ेगा, क्योंकि जो छाछ होती है यानी जो मट्ठा होता है वो पेट में झाड़ू का काम करता है। तो बवासीर क्यों होती है?
मतलब इसमें मतलब खाने पीने के लिए मतलब कौन सा अच्छा रहेगा मतलब?
देखो खाने पीने में तो जो घर में होता है वही खाएं, तली हुई चीज़ें कम खाएं, मिर्च मसाले की चीज़ें कम खाएं, क्योंकि वो बीमारी और ज़्यादा बढ़ा देती है। तो सबसे जो अच्छा इलाज है, एक तो फल फ्रूट ज़्यादा से ज़्यादा खाएं जितना हो सके। अब कई बार क्या होता है, गरीब आदमी फल फ्रूट नहीं खाता, लेकिन जो मिल जाए ठीक है। और जिनको भी देखो बवासीर की जो बीमारी होती है, क्योंकि हमारा मूलाधार चक्कर होता है, जब ये डिस्टर्ब हो जाता है तो बवासीर जैसी बीमारी दे देता है। और इससे और क्या लाभ होता है और नुकसान क्या होता है, जिसको भी बवासीर की बीमारी होती है धीरे धीरे क्या होता है, हमारे धन की भी हानि होने लग जाती है, क्योंकि मूलाधार चक्कर डिस्टर्ब कर देता है।
हाँ।
जब वो डिस्टर्ब हो जाता है तो हमें उल्टा धन की हानि होने स्टार्ट हो जाती है, जिनको भी बवासीर की बीमारी होती है।
हाँ।
तो एक तो इस पर बड़ा ध्यान दें, क्योंकि हमने मूलाधार चक्कर को अपने एक्टिव करना होता है। तो बवासीर की जिसको भी रोग है, पेट पे एक तो गर्म ठंडी पट्टी बांध दें, और एक हिप बाथ स्नान होता है वो हमारे यहाँ से सुबह आप फ़ोन करके पूछ लें वो कैसे किया जाता है, वो बताएंगे, उससे बहुत अच्छा लाभ मिलेगा।
हाँ।
और पेट में कब्ज ना रहने दे, कब्ज यानी पेट में जैसे मरोड़ होती है, कब्ज होगी तो ये बीमारी और बढ़ जाएगी, तो इसका वो करें।
ठीक।
और चोकर सहित आटे की रोटी
हाँ तो वही कब्ज वब्ज हो जाता है पेट झड़ने लगता है मन।
है जी,
पेट झड़ने लगता है मतलब पतला सा होने लगता है।
हाँ नहीं उसमें कोई परेशानी नहीं है, भगवान इनको बहुत ही अच्छा लाभ देगा। तो एक तो चोकर सहित आटे की रोटी खाएं, इससे बहुत अच्छा लाभ है। मैदा की परहेज करें, मैदा की चीज़ें कोई भी ना खाएं कुछ दिन तक, तो बहुत ही अच्छा बवासीर में लाभ मिलेगा।